नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। ब्रिटेन की पचानवे साल की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय कोरोना पॉजिटिव पाई गई हैं। आपको बताते चलें कि बकिंघम पैलेस ने ही रविवार को ये जानकारी दी है। शाही महल ने एक सूचना में कहा है कि महारानी को कोविड 19 के कारण सर्दी जैसे सामान्य लक्षण दिख रहे हैं और पचानवे साल की महारानी अभी अपने विंडसर पैलेस में ही है और इसके साथ ही अगले कुछ दिनों तक सिर्फ सामान्य कामकाज ही करेंगी। शाही महल का कहना है कि महारानी चिकित्सीय सेवाएं जो है वो लेती रहेंगी, इसके साथ ही डॉक्टरों की सलाह के अनुसार कामकाज करेंगी और कोविड 19 की गाइडलाइन का पूरी तरह से पालन भी करेंगी। तो वहीं आपको बताते चले कि महारानी के कोविड संक्रमित होने की जानकारी मिलने के बाद भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट किया है और उनका जाना साथ ही उनके जल्दी स्वस्थ होने की कामना भी की है। और साथ ही आपको बताते चले कि महारानी के बेटे और उनके उत्तराधिकारी प्रिंस चार्ल्स ने भी और उनकी पत्नी कैमिला पार्क पार्कर इसी महीने की शुरुआत में ही कोविड पॉजिटिव पाए गए थे। और इसके साथ ही गौरतलब है कि ब्रिटेन में अभी काफी संख्या में कोरोना के केस सामने आ रहे हैं। डेल्टा वेरिएंट के बाद ओमिक्रॉन वेरिएंट ने वहां संक्रमण फैला रखा है और इससे उच्च सुरक्षा प्राप्त लोग भी अछूते नहीं रहे हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन भी कोविड पॉजिटिव हो चुके हैं। वहीं संतकबीर नगर जिले के ही सिमरियावाला विकास खंड के ग्राम पंचायत बिगरा मीर में भी आयोजित भागीदारी परिवर्तन मोर्चा की विशाल जनसभा को ओवैसी ने संबोधित किया और इस दौरान ही उन्होंने समाजवादी पार्टी, बीजेपी, बसपा और कांग्रेस पर जमकर भड़ास निकाली है। विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए ही ओवैसी ने कहा कि देश में ही तीन तलाक कानून लाया गया तो संविधान के दायरे में रहकर उन्होंने इसका विरोध किया। उन्होंने बताया कि ये कानून मुस्लिम महिलाओं के लिए और खतरनाक साबित होगा। उन्होंने कहा कि उस समय सपा की भी थी और बसपा भी और इसके साथ ही कांग्रेस भी थी और जब सीए का कानून लाया गया तो किसने कहा कि ये धर्म के आधार पर है और संविधान के विरुद्ध है। उन्होंने ही पूरे देशवासियों और दुनिया को बताया कि वो कानून को नहीं मानेंगे। ओवैसी ने कहा कि जिस तरह से महात्मा गांधी ने ही उस वक्त काले कानून के पन्नों को फाड़ दिया था, वैसे ही ओवैसी ने संसद में इस काले कानून को फाड़ दिया। उन्होंने ये भी कहा कि उसके बाद देश के कोने-कोने से जिन्हें देश में ही मोहब्बत थी और इसके साथ ही उन्होंने इसके विरुद्ध आवाज भी उठाई। उन्होंने कहा कि आज प्रदेश की विधानसभा में एक ऐसे व्यक्ति की जरूरत है कमजोरों और पिछड़ों की आवाज को उठाएगा। उन्होंने उपस्थित भीड़ से कहा कि उनके मोर्चा को कामयाब करिए क्योंकि उन लोगों को कामयाबी होगी जिन पर जुल्म किया और उन जिनकी आंखों में आंसू लाए गए। उन्होंने कहा कि हमें हिस्सेदारी मिलनी चाहिए और आज कुछ कौम के ही नाम पर सपा और बसपा के प्रतिनिधि के रूप में ही विधानसभा में पहुँच जाते हैं, लेकिन जब कौम की बात आती है तो गूँगे और बहरे हो जाते हैं। हमें उनको वोट देना है जो इन गूँगे बहरों और अंधों का इलाज करा सके। वहीं आपको बता दें कि नोएडा से बड़ी खबर सामने आ रही है, जानकारी मिल रही है नोएडा से संदिग्ध हालत में आपको बता दें कि 11 साल की बच्ची की बात सामने आई है। नोएडा से बड़ी खबर सामने आई है, संदिग्ध हालत में 11 साल की बच्ची 16वीं मंजिल से गिरकर उसकी मौत की खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि नोएडा से इस वक्त की बड़ी जानकारी सामने आई है, जहाँ पर 16 साल की सोलहवीं माफ कीजिए सोलहवीं मंजिल से ही गिरकर बच्ची की मौत की खबर सामने आई है। फिलहाल पुलिस मौके पर पहुँच चुकी है और मामले की जांच में जुट गई है। आपको बता दें कि संदिग्ध हालत में 11 साल की बच्ची की मौत की खबर सामने आई है। छत पर थी वो और जिसके बाद सोलहवीं मंजिल से वो नीचे गिरकर उसकी मौत की खबर सामने आई है। फिलहाल मौके पर पुलिस पहुँच गई है और आगे की पड़ताल करी जा रही है। चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहाँ पर यूपी के मेरठ जिले के ही लिसाड़ी गेट थाना क्षेत्र में जन्मदिन की पार्टी में डीजे पर डांस के विवादित में ही दो पक्षों में मारपीट हो गई, जिसके बाद पथराव और फायरिंग भी हुई है और इस घटना में दो बहनों सहित चार लोग घायल हो गए हैं। वहीं पुलिस ने घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया है। आपको बताते चले कि लखीपुरा में ही निवासी फैजान ने बताया है कि शनिवार को घर पर जन्मदिन की पार्टी चल रही थी और फैजान ने बताया कि उन्होंने गली में ही डीजे रखा था। आरोप है कि मोहल्ले का रहने वाला भूरे शराब के नशे में ही आया और डीजे पर डांस करने लगा और वो भूरे को ही पकड़कर उसके घर ले गया, लेकिन पिता ने ही उसी पर शराब पिलाने का आरोप लगाते हुए मारपीट भी शुरू कर दी। इसके बाद दोनों पक्षों के लोग आमने सामने आ गए और आरोप है कि राशिद और राकीब ने ही कई राउंड फायरिंग भी कर दी है। मारपीट में एक पक्ष से फैजान, दूसरे पक्ष से भूरे के पिता साबिर और उसकी दो बहनें रीना और सबीना घायल हो गई हैं। दोनों पक्षों की तहरीर की गई है और जिसके बाद से ही पुलिस मामले की जांच में फिलहाल जुट गई है।
जी बर्थडे पार्टी थी।
किसकी बर्थडे पार्टी
जी मेरे मेरे ही जन्मदिन था जी।
अच्छा।
तो मैंने दो चार यार दोस्त बुला रखे थे, मोहल्ले के भी थे, रिश्तेदार भी। मैंने मतलब दावत दे रखी थी घर वालों ने भी, यार दोस्त रिश्तेदार सब आए हुए थे। अब ये जो इनका लड़का है भूरा, वो भी आया हुआ था, वो भी नाच रहा था, वो नशे में था, उनने बहुत ज़्यादा पी रखे थे। अब वो वहाँ किसी दोस्त से मतलब आपस में लड़ ले तो मैं इसको भोरों को उसके घर छोड़ने लगाया। मैंने तू यहाँ पे रहेगा तो लड़ाई हो जाएगी, मैंने तू अपने घर चला जा, तू नशे में है। वो बाज नहीं आ रहा, मैं उसके उसके घर लो छोड़ के छोड़ने लगाया तो उसकी बहन ने, उसकी अम्मी ने, उसके वालिद साहब ने, उसके भाई ने, उन्होंने मेरे बात छोड़ दिया। न तू के लेवन ने पी रखी तो न तू क्यों कर रहा है ऐसा।
यूपी के मेरठ ज़िले के ही लिसाड़ी गेट में पड़ोसी से परेशान होकर एक किशोरी ने जहरीला पदार्थ खा लिया है, जिसके बाद उसे तुरंत ही मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया गया, जहाँ पुलिस ने लेन देन से जुड़े विवाद का मामला भी बताया है। मामले की जांच की जा रही है। पुलिस के मुताबिक क्षेत्र की शबाना ने ही बताया है कि कुछ दिन पहले उसने पड़ोसी महिला से कुछ रुपए उधार लिए थे और वो पैसे उसे लौटा दिए थे। आरोप है कि पड़ोसी महिला उसकी बेटी को आते जाते कमेंट करती है और उसके बारे में ही भला बुरा बोलती है। बेटी ने विरोध किया तो उसके साथ ही बदतमीजी की गई थी और वहीं ये आरोप है कि इससे परेशान होकर बेटी ने जहरीला पदार्थ खा लिया। परेशान होकर उसने पड़ोसन के खिलाफ तहरीर दी है और पुलिस अभी मामले की जानकारी में जुट गई है।
जी एक लेडीज़ आई थी लड़ने, वो पहले मेरी दोस्त थी वो,
हम्म हम्म सामने होकर बात करो।
तो उसके पैसे थे मेरे पे इक्कीस सौ रुपये।
हम्म हम्म।
मैं परसों दे के भी आई, उसके सारे पैसे फाइनल करके आई।
बेटी तो बताई चौदह सौ रुपये तुमने ब्याज पे लिए थे।
हाँ जी चौदह सौ लिए थे, इक्कीस दिया मैंने, इक्कीस सौ दिया मैंने।
हाँ? चौदह सौ ब्याज पे लिए थे आपने।
हाँ परसों पहले दिन में बहुत लड़के गए, ऐसे गंदे गंदे गालियाँ बक के गए।
फिर तुमने ब्याज पे कितने रुपए लिए थे?
चौदह सौ, चौदह सौ के इक्कीस सौ दे दिए थे।
अच्छा। हम्म।
फिर इक्कीस सौ और मांगना आई थी, इक्कीस सौ आज मांगना आई।
हम्म।
और परसों भी ऐसे गंदे गंदे गालियाँ बके गई, फिर भी मैंने अपनी लड़की को ही मारा। पूरा मोहल्ला बता देगा इस बात को गवाह है, है नहीं। और आज फिर इतना उधम जो था उसने बहुत ही ज़्यादा, वो इनाम भाई जो स्कूल वाले वो कहने लगे मेरे से तुम गंदी औरतों को क्यों बुलाती हो। मैं कहने मैंने बुलाती, सिर्फ पैसे का मसला मेरा। मैं कहा मैंने ऐसा मतलब रखते औरतों से।
नहीं जब तुमने चौदह सौ इक्कीस सौ दे दिए फिर इक्कीस सौ किस बात के लेना है
मुझे कहने लगे और हैं डबल ब्याज बता रही थी, ब्याज पे ब्याज लगा रही थी।
अच्छा। अच्छा।
तो फिर वो बोलने लगी क्या कहा मैं अपनी लड़की की गलत बात बोलने लगी कि लड़की को करवा,
तो तुमने ब्याज पे पैसा क्यों लिए थे?
बस ऐसे हो रहा था। इसके पापा के कुछ परेशानी से न्यू दे दिलवाए थे ट्रैक्टर में।
यूपी के प्रयागराज से बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, मायावती को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। बसपा सुप्रीमो मायावती को लेकर प्रयागराज से बड़ी खबर सामने आ रही है। बसपा सुप्रीमो मायावती प्रयागराज दौरा होगा आज। बसपा सुप्रीमो मायावती का आज दौरा है। आपको बता दें, आज मंडल स्तरीय सम्मेलन करेंगी संबोधित। इसके साथ ही आपको जानकारी दे दें कि मायावती का आज दौरा है। प्रतापगढ़, कौशाम्बी, फतेहपुर के प्रत्याशी भी वहां पर शामिल होने वाले हैं। आज मंडल स्तरीय सम्मेलन करने वाली हैं मायावती। इसके साथ ही बसपा सुप्रीमो मायावती प्रयागराज का आज दौरा करेंगी। कौशाम्बी, फतेहपुर फतेहपुर के ही प्रत्याशी वहां पर शामिल भी होंगे। ये जानकारी सामने आ रही है प्रयागराज से।
चलिए रुख करते हैं अगली खबर की ओर, जहाँ पर कांग्रेस नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने रविवार को ट्वीट कर पंजाब पुलिस के रवैये पर सवाल उठाए हैं। ये देखकर सभी हैरान रह गए क्योंकि पंजाब में ही पिछले पाँच सालों से कांग्रेस की सरकार है और इस वक्त ही विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग चल रही है। Twitter पर सुरजेवाला का ये ट्वीट इस वक्त चर्चा का विषय बना हुआ है और ये लोग तरह तरह की प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर मामला क्या है। दरअसल रणदीप सिंह सुरजेवाला ने ट्वीट किया है, पंजाब पुलिस के ही पुलिस असिस्टेंट दो हजार माफ कीजिए दो सौ दो सौ बारह के लेकर भी इन्होंने लापरवाही रवैया हैरान हूं ये कहा है। इसके साथ ही पटियाला के रोड में मौजूद एयरपोर्ट चौक पर ही बुजुर्ग दंपति की कार को ही ट्रक ने घसीट लिया और घसने ट्रक को ही रोका गया और 112 पर ही कॉल किया गया। इसके साथ ही उन्होंने जवाब देने से इनकार कर दिया। आशा है कि पंजाब पुलिस जवाब देगी और कार्रवाई करेगी। उन्होंने इस ट्वीट में ही डीजीपी को भी टैग किया था। थोड़ी देर बाद सुरजेवाला ने एक और ट्वीट किया और एसएसपी ने मोहाली ने जवाब दिया और मौके पर टीम भेज रहे हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने रविवार को उन्नाव में समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने अपने भाषण के दौरान करहल सीट का भी जिक्र किया है, जिससे सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव प्रत्याशी हैं। और पीएम मोदी ने कहा कि जिस सीट को ये लोग सबसे सुरक्षित मानकर बैठे थे वो भी हाथ से निकल रही है। आपने देखा होगा जिस पिता को मंच से ही धक्के देकर हटाया था, जिसे अपमानित करके ही पार्टी पर कब्जा जमाया था, उसी से गुहार लगानी पड़ी कि मेरी सीट बचाइए। पीएम मोदी ने कहा कि इन घोर परिवारवादियों की सरकार में संगीन अपराधों के आरोपी और माफिया मंत्रिमंडल का हिस्सा थे और तब माफिया ही सरकार चलाते थे, प्रशासन को भी सीधा आदेश देते थे। न खाता न बही न माफिया न गुंडे कहेंगे वही सही है। और पीएम मोदी ने कहा कि यूपी में ही आज हर तरफ ही गूंज है। 2017 में हराया था और 2022 में फिर से हराएँगे। यूपी के लोग योगी जी को ही लाएँगे और ये परिवारवादी लोग कुछ क्षेत्रों को अपना साम्राज्य समझते हैं। ये सोचते हैं कि जो ये कहेंगे जनता वही करेगी, लेकिन इन लोगों को आज तीसरे चरण में ही उत्साह के साथ मतदान कर रही उत्तर प्रदेश की जनता कह रही है कि आएगी तो बीजेपी ही।
चलिए यूपी के बाराबंकी से एक और बड़ी खबर आप तक पहुंचा दें। केजरीवाल को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का आज दौरा रहेगा। आपको बता दें यूपी में ही सक्रिय होंगे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, ये जानकारी सामने आ रही है। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल का बाराबंकी दौरा आज होने वाला है और इसके साथ ही आप प्रत्याशी धर्मवीर सिंह के समर्थन में जनसभा करने वाले हैं, ये जानकारी सामने आ रही है। बाराबंकी से सीधे जानकारी सामने आ रही है। अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री का दौरा रहेगा आज बाराबंकी में। दोपहर डेढ़ बजे रामनगर विधानसभा में जनसभा करने वाले हैं केजरीवाल।